नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कन्या राशि 11 मार्च से लेकर 14 मार्च 2022 सपने होंगे साकार। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए 11 मार्च से लेकर 14 मार्च 2022 तक का समय कैसा रहेगा, यानी कि 11, 12, 13 और 14 मार्च का समय कैसा रहेगा कन्या राशि के जातकों के लिए। तो चलिए सबसे पहले दिन की शुरुआत करते हैं। कन्या राशि के जातकों, दिन की शुरुआत फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि से और अंत एकादशी से होगी और चंद्रमा गोचर करेंगे मिथुन राशि और कर्क राशि में, यानी कि दो भाव पे सक्रिय रहेंगे। कन्या राशि के जातकों, आपके दसम भाव पे और आपके लाभ भाव पे चंद्रमा गोचर करेंगे इन चार दिनों में। और सूर्यदेव, सूर्यदेव कुंभ राशि में और 14 मार्च को इनका परिवर्तन भी होगा और कुंभ से मीन राशि में गोचर कर जाएंगे। आपके राशि के स्वामी बुध ग्रह शनिदेव के साथ अभी तक जो युति में थे, अब ये यानी कि कुंभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं और छठे भाव में देवगुरु बृहस्पति के साथ गोचर कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति भी आपके छठे भाव पे कुंभ राशि में गोचर करेंगे इन चार दिनों में। राहु वृषभ में, केतु वृश्चिक राशि में, शनिदेव मंगल और शुक्र के साथ तीन ग्रहों की युति आपके पंचम भाव पे कन्या राशि के जातकों इन चार दिनों में बनी रहेगी। तो ये थी कुछ ग्रह गोचरी स्थितियां। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कन्या राशि के जातकों की आपके लिए 11 मार्च, 12, 13 और 14 मार्च का समय कैसा रहेगा, इन चार दिनों में कौन से सपने जो साकार होने वाले हैं। हम प्रत्येक क्षेत्र के बारे में बात करेंगे। आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, एजुकेशन लव लाइफ कैसी रहेगी, नौकरी दुकान विदेश की यात्राएं कैसी रहेंगी, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, हर क्षेत्र के बारे में बात करेंगे। तो यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास और महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आपके करियर और बिजनेस व्यापार कारोबार की। तो देखिए कन्या राशि के जातकों, चंद्रमा आपके दसम भाव और एकादश भाव पे इन चार दिनों में गोचर करेंगे, यानी कि व्यापार के भाव पे और लाभ के भाव पे तो विशेष लाभ होगा। करियर में मान सम्मान की प्राप्ति, सैलरी में वृद्धि, प्रमोशन के योग बनेंगे, कई महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि के जातकों ग्यारह मार्च से लेकर चौदह मार्च तक का समय बहुत ही अच्छा रहेगा। ग्यारह बारह मार्च का समय और भी अच्छा रहेगा। बिजनेस व्यापार के क्षेत्र में लाभ होगा। पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार करते हैं तो जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। कई क्षेत्रों में उम्मीद से कहीं ज्यादा आपको लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि को कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल हो सकती है। सपने साकार होते नजर आएंगे इस महत्वपूर्ण डील के रूप में। नौकरी में प्रमोशन को लेकर जो सपने देख रहे थे वो सपने साकार होंगे। सैलरी में वृद्धि होगी। बड़ी कंपनी से ऑफर आएगा कन्या राशि के जातकों इन चार दिनों में। खासकर आपके लिए तेरह और चौदह मार्च का समय बहुत ही शानदार रहेगा, महत्वपूर्ण रहने वाला है। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा।
चूंकि यहाँ पर देखा जाए तो विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी आपको। चाहे पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार करते हैं तब भी लाभ होगा और स्वयं अकेले का बिजनेस व्यापार कारोबार करते हैं तब भी लाभ होगा। अपने बिजनेस को और भी ज़्यादा तेज गति दे सकते हैं, विस्तार दे सकते हैं। तो कन्या राशि के जातकों विशेष रूप से कहा जाए तो इन चार दिनों में अच्छा लाभ मिलेगा। हर क्षेत्र में लाभ होगा, नौकरी के क्षेत्र में, बिजनेस व्यापार कारोबार के क्षेत्र में, सरकारी क्षेत्र में लाभ होगा। अगर सरकारी क्षेत्र में कोई काम रुका हुआ था या फिर रुकावटें आ रही थी तो अब जाकर सफलता मिलेगी। तो यहाँ पर अच्छे माहौल देखने को मिलेंगे और लॉटरी सट्टा से लाभ होगा। जमीन प्रॉपर्टी का सौदा कर सकते हैं, बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं। कन्या राशि के जातकों निश्चित तौर पर कहा जाए तो इन चार दिनों में आपको कोई महत्वपूर्ण यानी कि बैंक के क्षेत्र में भी सफलता मिलेगी। बैंक के क्षेत्र में जो सपने देख रहे थे लोन के रूप में, उस लोन में मंजूरी मिलेगी। लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति, आपके वित्तीय मामले में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। कई महत्वपूर्ण आपको लाभ देखने को मिलेगा। जिन योजनाओं की शुरुआत आप काफ़ी समय पहले कर रहे थे उन योजनाओं से विशेष लाभ होगा। यानी कहा जाए तो पहले की अपेक्षा बहुत ही विशेष उपलब्धि प्राप्त होगी। हर क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा, कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे, अच्छे अवसर यानी कि मिलने देखने को मिल सकते हैं। और कन्या राशि के को विशेष रूप से कहा जाए तो नए आयाम में मिलेंगे, नई कामयाबी मिलेगी आपको इन चार दिनों में। पारिवारिक जीवन में जो उथल पुथल थी वो समाप्त होगी और परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। परिवार में काफ़ी अच्छा माहौल देखने को मिलेगा। अविवाहित जातकों के लिए नए रिश्ते आएंगे। शादी विवाह के लिए जो सपने देख रहे थे वो साकार होंगे और घर में शुभ मंगल कार्य, धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है, कथा वार्ता हो सकती है। बड़े भाई बहनों को सहयोग और माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा। कन्या राशि के को निश्चित तौर पर कहा जाए तो इन चार दिनों में घर का माहौल, पारिवारिक जीवन काफी अच्छा रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में भी खुशियां बरसेंगी। जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। जीवन साथी के साथ आपके मतभेद खत्म होंगे। एक दूसरे से काफी जुड़े रहेंगे, जुड़ाव और लगाव बना रहेगा। तो काफी ज्यादा अच्छा माहौल भी देखने को मिलेगा। जो कुछ भी दिक्कतें थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, वो अब जाकर आपकी दूर होने वाली है। कन्या राशि को निश्चित तौर पर कहा जाए तो स्थितियां काफी बेहतर होगी। हर प्रकार की संभावनाएं आपके पक्ष में आ रही है। जीवन साथी से संतान की प्राप्ति के रूप में और जीवन साथी से नजदीकी आपके बढ़ने की उम्मीद है। अभी तक जो परेशानी चल रही थी, फिर विवाद चल रहा था, वो खत्म होगा। लव लाइफ भी कन्या राशि के जातकों बहुत अच्छी रहेगी। लव पार्टनर के साथ काफी अच्छे रिश्ते और मधुर संबंध होंगे। अपने प्रेम संबंधों को और भी प्रगाढ़ता देने में कामयाबी हासिल करेंगे। यानी कहा जाए तो स्थितियां काफी बेहतर होगी। हर प्रकार की संभावनाएं आपके पक्ष में आ रही है। तो निश्चित तौर पे बहुत ही विशेष लाभ होगा, बहुत ही विशेष यानी कि उपलब्धियां प्राप्त होंगी। और कन्या राशि के को निश्चित तौर पे कहा जाए तो आपके जो सपने गाड़ी वाहन के खरीदने के थे या फिर जमीन प्रॉपर्टी के, वो सपने साकार होंगे। पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में भी आपके सपने साकार होंगे और पढ़ाई लिखाई पर अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे। कन्या राशि के को यहाँ पर स्वास्थ्य का भी उत्तम लाभ ले पाएंगे। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य को लेकर जो परेशानी थी वो दूर होगी। स्वास्थ्य का उत्तम लाभ ले पाएंगे। कोई पुरानी स्किन संबंधी समस्याएं थी, राहत मिलेगी। अगर कोई पेट की समस्याएं थी उसमें राहत मिलेगी। विदेश की यात्राएं कर सकते हैं। विदेश जाने के जो सपने देख रहे थे कन्या राशि को, वो इन दिनों में यानी पूरे होंगे। ग्यारह मार्च से चौदह मार्च तक का जो समय रहेगा बहुत ही विशेष रहेगा, बहुत ही महत्वपूर्ण और कामयाबी से भरा रहने वाला है।
बिजनेस, व्यापार, कारोबार के क्षेत्र में उपलब्धियां प्राप्त होंगे। साझेदारी में अच्छा लाभ होगा। साथ ही समाज में काफ़ी मान सम्मान मिलेगा। सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और लोगों के बीच उठना बैठना होगा। सम्मानीय व्यक्तियों के साथ काफ़ी नज़दीकी और जुड़ाव लगाव बना के रखेंगे तो काफ़ी बेहतर आपको देखने को मिलेगा। कुल मिला के कहा जाए तो स्थिति काफ़ी बेहतर होगी। हर प्रकार की संभावनाएं आपके पक्ष में आ रही है। कई महत्वपूर्ण आपको लाभ देखने को मिलेंगे, कई महत्वपूर्ण अवसर देखने को मिलेंगे। जो कुछ भी समस्याएं थी, जो कुछ भी परेशानियां थी, अब जाकर वो दूर होने वाली है। यानी कहा जाए तो स्थितियां काफ़ी बेहतर होगी, आपके पक्ष में आएंगी। हर महत्वपूर्ण कार्यों में आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। तो कन्या राशि के को ये दिन और आने वाला दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है, बहुत ही खास रहने वाला है। और कन्या राशि के को आप नई योजनाओं की शुरुआत कर सकते हैं, नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। पुराने पेंडिंग कामों में काफ़ी ज़्यादा आप तेजी देंगे और विस्तार कर पाएंगे। बैंकिंग के क्षेत्र से लाभ होगा, हर तरह से आपको लाभ होगा। पुराने मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। रिश्तेदारों के साथ काफ़ी जुड़ाव और लगाव को बना के रखेंगे तो कन्या राशि को विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगे और विशेष लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि को इन चार दिनों में आप उम्मीद से कहीं ज़्यादा सफलता और कामयाबी प्राप्त करेंगे, महत्वपूर्ण लाभ देखने को मिलेगा। बस आपको विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करना है। गाय को हरी घास और दूर्वा गणेश भगवान को जरूर चढ़ानी है ताकि आपको और भी ज़्यादा और बेहतर से बेहतर परिणाम देखने को मिले। तो ये था आज की इस वीडियो में कन्या राशि वाले जातकों के लिए ग्यारह मार्च, बारह मार्च, तेरह और चौदह मार्च दो हज़ार बाईस तक का राशिफल। तो दोस्तों जाते थे वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस जरूर करिएगा। जय शनिदेव।